हेलो Dear students, आज के इस लेक्चर में हम chapter number nine book keeping and accountancy का chapter number nine final account of a proprietary concern का practical problem number eight solve करने जा रहे हैं। तो इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर कर बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। वीडियो को Like करना एंड Share करना नहीं भूलना है। Dear Students, ऑलरेडी मैंने प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर सिक्स तक सॉल्व कर दिया है। सेवेंथ एंड एट्थ का सॉल्यूशन मैं आपको लोगों को प्रोवाइड करूँ। तो आज के इस लेक्चर में मैं पहले एट्थ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम का आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रही हूँ, क्योंकि इसकी जरा स्टूडेंट्स को भी रिक्वायरमेंट आई कि miss please practical problem number eight solve कर कर दे दीजिए। तो पहले सेवन से पहले हम मैं eight practical problem number solve कर देती हूँ आप लोगों के लिए। uh, तो let's begin with. सबसे पहले जो आप लोगों को क्या करना है, क्वेश्चन का बाइफर्केशन करना है कि भी क्वेश्चन को कैसे बाइफर्केट करेंगे, कौन सी आइटम कहाँ पर जाने वाली है। मतलब हम क्वेश्चन को रीड करते करते इसका बाइफर्केशन कर लेंगे। तो following is the trial balance extracted from the books of Raju traders. Raju traders के बुक से ये जो ट्रायल बैलेंस के एक्सट्रैक्ट्स लिए गए हैं। तो यहाँ पे बोला you are required to prepare trading account, profit and loss account for a year ending on thirty first March two thousand nineteen, and साथ ही आप लोगों से balance sheet as on that date after considering the additional information, additional information को कंसिडर करने के बाद में आप लोगों को बैलेंस शीट भी यहाँ पर बनाने के लिए बोला गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो ट्रायल बैलेंस में दिया है उनके बाइफर्केशन पे क्लिक कर लेंगे। जो राजूस ड्राइंग्स दिया है ये हमें माइनस करना होता है, कैपिटल से हम इसे माइनस करते हैं। Then opening stock जो दिया है वो हमें ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाना होता है, तो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड मतलब हम टीडी लिख लेंगे। Then wages को भी ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड, वेजेस हो गया, ओपनिंग स्टॉक के सारे के सारे जो है मैं मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड हो गए, फैक्ट्री रिलेटेड आइटम्स हो गए, इसीलिए इन्हें ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाया दिखाते हैं हम लोग। Trading account is nothing but a manufacturing account. इसमें परचेसेस जो पर, जो भी रॉ मटेरियल वगैरह परचेस हुआ है तो वो भी ट्रेडिंग अकाउंट में। देन ट्रेड एक्सपेंसेस, अभी यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट है कि जब ट्रेड एक्सपेंसेस आता है तो आप लोगों को अलर्ट हो जाना है। अगर ट्रेड एक्सपेंसेस के साथ में अदर एक्सपेंसेस आ गया कोई, जैसे कि जनरल एक्सपेंसेस हो गया या सन्ड्री एक्सपेंसेस हो गया, तो उस केस में ये जो एक्सपेंसेस होता है ट्रेड एक्सपेंसेस, वो हम लोग कहाँ पर दिखाते हैं, उसे हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाते हैं। अदरवाइज जो ट्रेड एक्सपेंसेस है ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में आप लोगों को दिखाना होता है। तो इसको लेकर मैंने पर्टिकुलरली एक एडजस्टमेंट का एंड मतलब ट्रेड एक्सपेंसेस आता है तो इसे कहाँ दिखाना है, तो ऑलरेडी मैंने बताया है।
अभी भी मैं आप लोगों को नोट जो है नोट डाउन करवा दूंगी कि भाई ट्रेड एक्सपेंसेस को कहाँ पर आपको कब कहाँ पर लेना होता है। फिलहाल ये ट्रेड एक्सपेंसेस देखकर आप ट्रेडिंग अकाउंट में डायरेक्टली नहीं डालो, आप देखो यहाँ पर ढूंढो कोई कोई अदर एक्सपेंसेस जैसे कि सन्ड्री एक्सपेंसेस या जनरल एक्सपेंसेस आपको कहीं दिखाई दे रहा है क्या। अगर ऐसा कोई दूसरा एक्सपेंसेस है तो इस ट्रेड एक्सपेंसेस को हम ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाते हैं, अदरवाइज हमें इसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में, उसके लिए हम पीडी लिख लेंगे। देन रॉयल्टीज यहाँ पर जो है रॉयल्टीज को हमको ट्रेडिंग अकाउंट के ये रॉयल्टीज जो है परचेसिंग परचेसेस वगैरह को लेकर होती है, तो यहाँ पर हम इसे ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाएंगे। देन सैलरीज है, इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में दिखाएंगे। देन डेटर्स है, ये एसेट्स के अंडर में आएगा। डेटर्स मतलब कौन होता है, जिसे है ना बिजनेस में जिसे जिस बंदे को मतलब हमारा बायर है उसको उधार में माल दिया गया तो एज ए ट्रेड डेटर्स उसे रिकॉर्ड किया जाता है। Then plant and machinery assets में आता है। Printing and machinery stationery sorry, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में पीडी लिखेंगे इसके लिए। देन बेड डेब्ट जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। इसका पूरा फॉर्मेट हम लोग बनाते हैं जब हमें नया आरडीडी दिया रहता है और नया बेड डेब्ट्स वगैरह होता है तो एंड ओल्ड आरडीडी दिया होता है तो फॉर्मेट पूरा हम तैयार करते हैं। आ, हम आगे देखेंगे भी इन पे कोई एडिशन या सब्ट्रैक्शंस है क्या। देन डिस्काउंट जो है डेबिट साइड में ही आपको दिया है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि भाई ये सारे के सारे बैलेंसेस डेबिट बैलेंसेस है। अगर इनमें से कोई हम क्रेडिट साइड में लेकर जा रहे हैं तो हम फिर माइनस करते हैं उस आइटम को। अभी यहाँ पे डिस्काउंट अलाउड है, डेबिट साइड में डिस्काउंट अलाउड होता है तो उसको प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में। फर्नीचर एसेट्स है, देन एडवर्टीजमेंट जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। देन कैरिएज आउटवर्ड्स, जब भी आउटवर्ड, अभी कैरिएज को लेकर भी हमें एक चीज ध्यान में रखनी है कि जब भी कैरिएज के साथ आउटवर्ड वर्ड आता है तो हम उसको प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में दिखाते हैं। और अगर मान लीजिए यहाँ पे आउटवर्ड वर्ड नहीं आता, ओनली कैरिएज था, तो आप ट्रेडिंग अकाउंट में दिखाते हैं, या फिर आउटवर्ड के बदले यहाँ पर इनवर्ड होता तो आप ट्रेडिंग में दिखाते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कैरिएज के साथ जैसे ही आपने आउटवर्ड देखा, आउटवर्ड्स देखा तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। देन कंप्यूटर्स जो है वो एसेट हो गया। देन बिल्स रिसीवेबल एसेट्स के अंडर में दिखाएंगे। Cash in hand and cash at bank दोनों के दोनों जो है वो हम एसेट्स के अंडर में हम दिखाने वाले ये एसेट्स है हमारे, तो एसेट्स में हम इनको शो करेंगे। एसेट्स के अंडर में इस आइटम को लेना है हमें। नाउ क्रेडिट साइड में आते हैं हम यहाँ पर, तो क्रेडिट साइड में हमारे पास है कैपिटल्स। कैपिटल सबसे पहले दिया हुआ है तो इसको हमें क्या करना है, लायबिलिटीज में लिखना है। लायबिलिटीज के जो बैलेंसेस होते हैं वो क्रेडिट बैलेंसेस होते हैं, लायबिलिटीज के बैलेंसेस क्रेडिट बैलेंसेस होते हैं। तो यहाँ पर जो कैपिटल है वो लायबिलिटीज में हम लिखेंगे और इनर कॉलम में लिखेंगे अमाउंट, क्योंकि इसमें जो भी अभी इसमें हमने ये जो राजूस ड्राइंग है ये भी हमें इसमें से माइनस करना है, तो एक टिक मार्क कर लेते हैं कि भाई इसमें एक एडजस्टमेंट करना है ड्राइंग्स को लेकर, एंड बाद में एक एडजस्टमेंट जो है हमारा प्रॉफिट प्रॉफिट आएगा या लॉस आएगा उसको लेकर भी एक एडजस्टमेंट आने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंगली हमको स्पेस लीव करनी है, इसलिए हम मार्किंग करके ले लेते हैं भाई दो तो हमको स्पेस लीव करनी करनी है और बाकी हम एडजस्टमेंट में देखेंगे। देन सेल्स जो है उसे आपको ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में नोट डाउन करना है। रिटर्न आउटवर्ड्स, ये देखिए ये जो रिटर्न आउटवर्ड्स है ये मतलब जो माल हमने परचेस किया था, परचेसेस, ठीक है, परचेसेस किए हुए स्टॉक में से हम है ना रिटर्न भेज रहे हैं, पार्टी को रिटर्न कर रहे हैं, maybe because of the defective है वो प्रोडक्ट, या फिर वो प्रोडक्ट जो है हमारे ऑर्डर से मैच नहीं कर रहा है, तो उस केस में जो प्रोडक्ट, जो गुड्स है, जो रॉ मटेरियल है वो वापस रिटर्न कर दिया जाता है, तो उसको रिटर्न आउटवर्ड बोलते हैं। तो जो भी क्रेडिट साइड में रिटर्न्स होते हैं उसे परचेसेस में से, तो यहाँ पे हम परचेसेस के यहाँ पे मार्किंग कर देते हैं कि भाई इस पे एक एडजस्टमेंट आने वाला है जो कि रिटर्न आउटवर्ड्स का है, तो हम परचेसेस में से इसको माइनस करेंगे, तो माइनस फ्रॉम परचेसेस आप इस तरीके से इसको नोट डाउन कर सकते हो, या फिर आप लिख सकते हो कि माइनस फ्रॉम ट्रेडिंग अकाउंट का डेबिट साइड से, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। इसमें कोई ये तो जस्ट हम हमारे सहूलियत के लिए, कन्वीनियंस के लिए करते हैं हम बाइफर्केशन। देन क्रेडिटर्स, ताकि सम में हम कोई भी एंट्री जो है मिस आउट नहीं करें। क्रेडिटर्स को लायबिलिटीज के अंडर में लिखा जाता है। ये जो डिस्काउंट है क्रेडिट साइड में जो डिस्काउंट दिया है ये इनकम होता है, ये हमें हमारे सप्लायर ने डिस्काउंट दिया हुआ रहता है, मतलब बिजनेस में समझो राजू ट्रेडर्स हमारा बिजनेस है, तो मतलब ये डिस्काउंट रिसीव हुआ है, तो इसको क्रेडिट साइड में trading sorry profit and loss account के क्रेडिट साइड में हम नोट डाउन करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में। बिल्स पेबल जो है लायबिलिटीज है, bills payable, bills receivable, bills receivable assets होता है। बिल्स पेबल uh, जो है मतलब आपने किसी से उधार में मान लिया, आपने उसके पैसे नहीं दिए, सामने वाले बंदे ने आपको एक डॉक्यूमेंट तैयार किया, जैसे चेक होता है वैसे ही बिल बिल्स का भी एक, बिल्स ऑफ एक्सचेंज का भी एक स्पेसिमेन तैयार होता है। बिल्स ऑफ एक्सचेंज करके चैप्टर आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पूरा का पूरा चैप्टर स्टडी करने वाले हो। तो अगर आपने किसी से उधार में लिया है आप यू आपको किसी को फ्यूचर में पैसे देने, पेमेंट करने, तो आपने एक डॉक्यूमेंट साइन किया है बिल्स बिल्स ऑफ एक्सचेंज का, तो इसीलिए आप तो तेरह हजार छह सौ का आपने साइन किया कि भाई फ्यूचर में आप पैसा दोगे, तो उसे बिल्स पेबल कर कर आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड करोगे, और ये लायबिलिटी होती है बिजनेस की, इसीलिए इसको लायबिलिटीज के अंडर में लिखते हैं।
नाउ यहाँ पर एडजस्टमेंट्स में हम देखेंगे कि भाई closing stock is valued at forty thousand at cost price, cost price forty thousand दिया है एंड मार्केट प्राइस जो है वो आपको फोर्टी फोर थाउजेंड दिया, और ये मार्केट प्राइस ज्यादा दिया है, हमारा स्टॉक है मतलब हमारे पास बच गया है स्टॉक, ठीक है। अब उसकी जो कॉस्ट प्राइस है, एक्चुअल उसका जो प्राइस है वो चालीस हजार है, लेकिन मार्केट में उसकी वैल्यू फोर्टी फोर थाउजेंड है। तो आप फोर्टी फोर थाउजेंड कंसिडर नहीं करना है, इनमें से एक ही अमाउंट हम लेते हैं। जब क्लोजिंग स्टॉक के दो इफेक्ट हमको दिखाने होते हैं, एक ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में और दूसरा एसेट्स में, तो उस दौरान पर हम क्या करते हैं, टीसी मतलब trading account credit side, A मतलब एसेट्स के अंडर में हम दिखाएंगे क्लोजिंग स्टॉक को। और आप जो लोएस्ट अमाउंट रहता है whichever is less, cost price अगर कम है तो कॉस्ट प्राइस आप लोगे, और अगर मार्केट प्राइस मान लो यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड के बजाय थर्टी फोर थाउजेंड होता तो हम मार्केट प्राइस का प्राइस सिलेक्ट करते क्लोजिंग स्टॉक को नोट डाउन करने के लिए अमाउंट को। तो यहाँ पर जो अमाउंट हम लेने वाले वो फोर्टी थाउजेंड वाला लेने वाले, मतलब इसमें क्या होता है, कॉस्ट प्राइस और market price whichever is less हमें लेना होता है, whichever is less, whichever is less आप चाहिए आप नोट डाउन करके ले सकते हैं, जो भी दोनों में भी से जो भी अमाउंट कम होता है वही हम लेते हैं क्लोजिंग स्टॉक के लिए, ऑलवेज ये याद रखना है आप लोगों को। नाउ सेकेंड एडजस्टमेंट है कि भाई providing depreciation on plant and machinery, plant and machinery पे डेप्रिसिएशन जो है वो चार्ज करना है, फर्नीचर पे करना है, कंप्यूटर्स पे करना है, at the rate of five percent, ten percent, fifteen percent respectively. इसका मतलब है सबसे पहले प्लांट एंड मशीनरी का नाम है तो प्लांट एंड मशीनरी पे फाइव परसेंट का, फर्नीचर पे टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन। आप लोगों ने चैप्टर नंबर सेवन डेप्रिसिएशन स्टडी किया है, उसमें हमने डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना भी सीखा, it is just like a percentage, okay. Computers पे फिफ्टीन परसेंट, तो यहाँ पे हम मार्किंग कर लेते हैं ताकि हम उसके जब भी हम ये रिकॉर्ड ट्रायल बैलेंसेस के बैलेंसेस जब हम एंटर करेंगे तो हम स्पेस लीव कर सके एडजस्टमेंट के लिए। तो कंप्यूटर्स पे भी डेप्रिसिएशन है, फर्नीचर पे डेप्रिसिएशन है, प्लांट एंड मशीनरी पे डेप्रिसिएशन है। तो ये जो टिक मार्क किया है मैंने वो किस चीज के लिए, वन वन लाइन आप लोगों को एक एक एडजस्टमेंट मतलब एक एक लाइन लीव करनी है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर हम देखेंगे आ, तो ये हाँ इनकी रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे तो वो भी हमें नोट डाउन करना है ना भाई। तो यहाँ पर ये जो डेप्रिसिएशन है, तीनों भी डेप्रिसिएशन है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाएंगे और इनके रेस्पेक्टिव अकाउंट में से ये माइनस होने वाले, तो माइनस फ्रॉम एसेट यहाँ पर हम लिख लेते भाई, minus minus from a asset, मतलब ये पर्टिकुलर एसेट्स के अंडर में ही हमको इन्हें माइनस करना है डेप्रिसिएशन कर कर, ठीक है। फिर यहाँ पर salaries are paid for ten months only, दस महीने के लिए सैलरी का लिए पेमेंट किया है। अभी ये जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हम तैयार करते हैं, फाइनल अकाउंट तैयार करते हैं, बारह महीने का होता है, ट्वेल्व मंथ्स का। यहाँ पे हमें क्लियरली मेंशन किया भाई दस महीने की सैलरी, मतलब आपका दो महीने का अभी भी आओ जो सैलरी पेमेंट है वो बकाया है तो ऐड आउटस्टैंडिंग हमें ऐड करना है सैलरीज के अंडर में, ऐड आउटस्टैंडिंग। एंड ये हमारी लायबिलिटी हुई कितने महीने का, तो टू मंथ्स का लायबिलिटी हुई, तो हमें लायबिलिटीज के अंडर में लिखना है। और यहाँ पे दस महीने का ही पेमेंट किया, मतलब टू मंथ्स का क्या है, टू मंथ्स का आउटस्टैंडिंग है लायबिलिटी, जो कि ऐड करोगे आउटस्टैंडिंग कर कर सैलरी के अंडर में, एंड लायबिलिटीज में आउटस्टैंडिंग सैलरी कर कर रिकॉर्ड करोगे। तो यहाँ पर हम सैलरीज कहाँ पर दिया है वहां पर भी एक टिक मार्क कर लेते हैं कि भाई इस पे हमें एडजस्टमेंट करना है, इसका कैलकुलेशन मैं बताऊंगी कि आपको कैसे निकालना है, ठीक है। उसके बाद में फोर्थ जो दिया है further bad debts amounted to rupees four hundred, मतलब फर्दर बैड डेब्ट्स का मतलब होता है न्यू बैड डेब्ट्स, ये फर्दर का मतलब नया बैड डेब्ट्स भाई, ठीक है। तो ये नया बैड डेब्ट्स जो फोर हंड्रेड का है, इसे हम माइनस करते हैं डेटर्स में से, minus from debtors, minus from debtors, ठीक है, जिसे आप माइनस फ्रॉम एसेट्स आप समझ लो, ये डेटर्स के अंडर से पहले माइनस होता है एंड इसका दूसरा इफेक्ट जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में हम दिखाते हैं, टू आरबीडीडी का हम जो है एडजस्टमेंट करेंगे उसमें दिखाएंगे। एंड टेन परसेंट का RDD on sundry debtors, sundry debtors पे आरडीडी टेन परसेंट का, तो ये आरडीडी जब भी कैलकुलेट करेंगे, पहले बैड डेब्ट्स वगैरह दिया है तो वो माइनस करने के बाद में ये एडजस्टमेंट करते हैं। तो ये माइनस फ्रॉम डेटर्स, डेटर्स से हम माइनस करेंगे एंड इसको सेकेंड इफेक्ट जो है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाएंगे। तो ये कहाँ पर दिखाते हैं, हम इसको एडजस्ट करते हैं बैड डेब्ट्स के साथ एडजस्ट करते हैं। तो यहाँ पे दो एडजस्टमेंट आएंगे करके हम टिक मार्क कर लेते हैं। वैसे भी इसका फॉर्मेट हम तैयार करने वाले हैं। फिफ्थ वन है advertisement is paid for two years, दो साल के लिए एडवर्टीजमेंट। हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो वन ईयर का, वन ईयर का हम बुक्स ऑफ अकाउंट, वन ईयर का हम बुक्स ऑफ अकाउंट तैयार करते हैं, ठीक है। तो आप दो साल का एडवर्टीजमेंट आपका, आपने पेमेंट कर दिया, एडवांस में पेमेंट कर दिया, मतलब एक साल का एडवांस पेमेंट कर दिया, तो एडवर्टीजमेंट में से आपको एक साल का माइनस करना होगा एडवांस जो है। तो यहाँ पर इसको क्या करते हैं हम लोग, minus from minus from profit and loss के डेबिट में जब एडवर्टीजमेंट आप जहां पे रिकॉर्ड करोगे उसमें से रेस्पेक्टिव अकाउंट में से, एंड दूसरा प्रीपेड कर कर आप एसेट्स में दिखाओगे क्योंकि आपने एडवांस में एक्सपेंसेस पे कर दिया। जब भी एक्सपेंसेस एडवांस में पेमेंट कर देते हैं, प्रीपेड एक्सपेंसेस होते हैं, उसको एसेट्स के अंडर में हम रिकॉर्ड करते हैं। तो यहाँ पर एडवर्टीजमेंट की यहाँ पर भी एक टिक मार्क हम कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए मैंने क्या किया, इसका पूरा का पूरा फॉर्मेट रेडी रखा है और वन बाय वन ये सारे के सारे जो एडजस्टमेंट्स हैं वो हम, हम एडजस्टमेंट्स के साथ जो ट्रायल बैलेंसेस के बैलेंसेस है वो हमको नोट डाउन करने। तो सबसे पहला हमारा टास्क है कि भाई ट्रायल बैलेंसेस के जितने भी अमाउंट है उनको हम नोट डाउन कर लेते हैं। ये practical problem number eight page number three hundred and twenty five पे दिया है। वन बाय वन हमें एंटर कर लेने हैं अमाउंट्स को।
और बाद में एडजस्टमेंट्स को हम एडजस्ट करेंगे। जितना मतलब आप बाइफर्केशन आप लोगों को अच्छे से आएगा तो आपको जो सॉल्व करना है क्वेश्चन तो वो सॉल्व करने में भी आपको आसानी होगी, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। पहले बाइफर्केशन क्लियर होता है तो क्विकली हो जाता है। तो अभी जैसे हमने बाइफर्केशन करके रखा है, राजू's ड्राइंग है, कैपिटल में से माइनस होगा, तो ये कैपिटल्स जो है वो लायबिलिटीज के अंडर में आने वाला है, हमें ये पता है, टॉप में हम लिखते हैं इसको, तो यहाँ पर कैपिटल्स लिखेंगे, ठीक है, कैपिटल्स और माइनस ड्राइंग्स कर कर हम नोट डाउन कर कर रख लेते हैं। अमाउंट को इनर कॉलम में लिख लेते हैं, अभी तक कैपिटल्स का अमाउंट हमारे सामने नहीं आया, ठीक है। तो ड्राइंग्स कर कर राजू ट्रेडर का है ना, तो उसका ड्राइंग्स हमको इसमें से माइनस करना है, ये बिजनेस राजू का है इसका मतलब, ठीक है। नाउ सेकंड यहाँ पर जो एडजस्टमेंट आ, एक बात याद रखना है कि लायबिलिटीज एंड एसेट्स के अंदर में हम बाय एंड टू का यूज नहीं करते। ये क्या होता है, एक स्टेटमेंट है, it is not a account, it is a statement. Now accounting rule के हिसाब से टू एंड बाय हम जो है अकाउंट्स के अंडर में यूज, मतलब स्टेटमेंट्स के अंडर में, बैलेंस शीट के अंडर में नहीं लिखते। ओपनिंग स्टॉक है ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट डेबिट साइड में जाएगा, तो यहाँ पर हमको नोट डाउन कर लेना है टू ओपनिंग स्टॉक, इसका अमाउंट आउटर कॉलम में दिखा देंगे, थर्टी थाउजेंड दिया है भाई, पहले का बचा हुआ जो क्लोजिंग स्टॉक होता है लास्ट ईयर का वो ओपनिंग स्टॉक बन जाता है नेक्स्ट ईयर में। नाउ यहाँ पर दिया है वेजेस, तो हम वेजेस के पहले आपको चाहिए तो बाय द फॉर्मेट के अकॉर्डिंग हम परचेसेस पहले लिख सकते हैं। अगर आप लोगों ने ऐसे भी प्रैक्टिस कर रखी कि भाई टीचर पहले हम परचेसेस लिखेंगे, हमारे टीचर ने बोला पहले परचेसेस लिखो, और अगर गलती से आपने पहले वेजेस भी लिखा है तो आपको कोई मार्क्स नहीं काट के देने वाला है भाई, आपने बस आपको ट्रेडिंग अकाउंट के अंडर में लाना है। यहाँ पे नेक्स्ट आइटम जो परचेसेस दी थी उसको हमने पहले लिख लिया, परचेसेस सिक्सटी थाउजेंड, उसके नीचे अभी टू वेजेस लिख लेते हैं क्विकली, क्योंकि ओपनिंग स्टॉक के बाद में बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से हम लोग पहले परचेसेस को रिकॉर्ड कर लेते हैं। वेजेस दिया है फाइव थाउजेंड। उसके बाद में ट्रेड एक्सपेंसेस, हमने यहाँ पे बाइफर्केशन का फायदा ये कि हम क्विकली क्विकली इन अमाउंट्स को है ना एंटर करें। अभी यहाँ पर ये trading and profit and loss account for the year ended है, तो इसको क्या किया, यहाँ पे हेडिंग दे दिया दोनों के लिए, trading and profit and loss. अभी किसी किसी के टीचर्स क्या बोलते हैं, यहाँ पर आप trading account for the year ended thirty first March two thousand nineteen लिखो, फिर यहाँ पर आप फिर से profit and loss account for the year ended thirty first, तो आप ऐसे कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, आप इसको सेक्शन में डिवाइड कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो कि एक साथ पहले हेडिंग दे दो दोनों की, trading and profit and loss account for the year ended, और आपको रिक्वायर्ड नंबर ऑफ लाइंस। अब आपको कैसे पता चलेगा कि कितने नंबर ऑफ लाइंस रिक्वायर्ड है, तो बाबा फॉर्मेट तो आपको क्विकली ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे तो आइटम्स आपको दिखते भी अप्रोक्सीमेट कितने लाइन्स है चाहिए, तो आप एक जस्ट क्विक काउंटिंग कर कर भी आप अपने लाइन्स को लीव कर कर और उसको सेक्शन में डिवाइड कर सकते हो। तो ये जो सेकेंड सेक्शन हम ले रहे हैं, यहाँ पे एक लाइन लीव कर देंगे, ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस जो भी हमें मिलेगा ट्रेडिंग अकाउंट से, और यहाँ पर हम टू ट्रेड एक्सपेंसेस कर कर रिकॉर्ड कर देंगे। टू ट्रेड एक्सपेंसेस यहाँ पर हमारा आ जाएगा।
तो मतलब यहाँ आपको कोई ऐसे ज्यादा हार्ड एंड फास्ट कोई टेंशन लेने वाली जरूरत नहीं है। टू ट्रेड एक्सपेंसेस कहीं पे देखोगे मीन्स यहाँ पे फॉर्मेट में वैसे दिया था वैसे आ, तो यहाँ पे कुछ नहीं, आपकी करेक्ट प्लेस पे एंट्री होनी चाहिए। तो ट्रेड एक्सपेंसेस 800 हम रिकॉर्ड कर देंगे आउटर कॉलम में। इस पे वैसे भी कोई एडजस्टमेंट्स वगैरह नहीं है। देन रॉयल्टीज दिया है तो रॉयल्टीज ट्रेडिंग अकाउंट में जाएगा 1600 का, तो वेजेस के जस्ट नीचे टू रॉयल्टीज कर कर हम लिख देंगे। अमाउंट है 1600। इसके बाद में नेक्स्ट जो हमें अमाउंट यहाँ पर दिया है सैलरीज दिया है 20,000 का। Salaries profit and loss account के डेबिट हमने बाइफर्केशन भी करके रखा है, तो टू सैलरीज। और सैलरीज पे जैसे कि एडजस्टमेंट है, ठीक है, इसका एडजस्टमेंट भी हम सॉल्व कर लेते हैं। एडजस्टमेंट है ये 20,000 की सैलरी है तो इनर कॉलम में दिखा, और सैलरी का एडजस्टमेंट जो है वो एडजस्टमेंट के टाइम पे यहाँ पे एक लाइन लीव कर दो, एडजस्टमेंट के टाइम पे इसकी कैलकुलेशन मैं आपको दिखाऊंगी एडजस्टमेंट्स पे जब आएंगे। देन आपको पहले कन्वीनियंट लगता है तो आप क्वेश्चन जब एडजस्टमेंट्स को डिस्कस आप देख रहे हो उसी वक्त आप अपनी कैलकुलेशंस रेडी रख सकते हो। अब मैं तो डायरेक्ट भी कर सकती हूँ लेकिन आप लोगों को कैलकुलेशन दिखाना जरूरी है। देन डेटर्स दिया हुआ है 80,000, डेटर्स पे भी हमारे एडजस्टमेंट है ना भाई, बैड डेब्ट्स एंड इसके डेटर्स पे भी एडजस्टमेंट्स है दो दो, तो इस, इस पे भी दो लाइन हम लोगों को लीव करनी है। तो यहाँ एसेट्स के अंडर में जब हम आते हैं तो usually by the balance sheet के रूल के हिसाब से पहले हम लोग सारे फिक्स एसेट्स को लिखते हैं, देन करंट uh, इस तरीके से लिखते हैं। तो यहाँ पर अभी हमको प्लांट एंड मशीनरी डेटर्स, अगर टॉप में भी डेटर्स लिख दिया तो गलत कोई नहीं देने वाला है। आप दो चार लाइन छोड़ के फिर डेटर्स लिख लो। फिक्स्ड एसेट्स के लिए ऊपर लाइन लीव कर दो। डेटर्स अमाउंट जो है डेटर्स का 80,000, ठीक है। इस पे एडजस्टमेंट आपके दो एडजस्टमेंट आएंगे, पहले बैड डेब्ट्स का माइनस और फिर उसके बाद में, तो इस तरीके से आप क्या करोगे, एक एडजस्टमेंट माइनस करने का है, फिर बाद में अमाउंट जो आएगा उस पर कैलकुलेट करके दूसरा आपको माइनस का आने वाला है, टिक मार्क करके रख लेना है। Then plant and machinery next दिया है 56,000, प्लांट एंड मशीनरी, यहाँ पर plant and machinery fix assets है, टॉप में लिख सकते हो। थोड़ा थोड़ा आप लोगों को इसीलिए बताती हूँ भाई, आप जब डिग्री में आओगे तो आप लोगों को कंपनी बैलेंस शीट जब बनाना सीखोगे तो उसमें आप लोगों को वो फॉर्मेट के हिसाब से जाना है। तो प्लांट एंड मशीनरी 56,000 है एंड इसको इनर कॉलम में इस अमाउंट को लिखना है क्योंकि इस पे भी एडजस्टमेंट है, एक डेप्रिसिएशन का एडजस्टमेंट आने वाला है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है बैड डेब्ट्स को लेकर है, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है 2400। तो प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का सेक्शन है, उसमें हमको लेना है टू प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी। इस पे कोई एडजस्टमेंट नहीं है।
स्पेस नहीं है, शॉर्ट में बस इतना लिखकर भी आप छोड़ सकते हो। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी 2400 आउटर कॉलम में दिखा देना है। अमाउंट्स लिखने के टाइम पे थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना रखना है कि भाई यूनिट्स के नीचे यूनिट्स टेंस हंड्रेड ऐसे थोड़ा सा आपका ऑर्डर में हो तो आपको कैलकुलेशन में आसानी हो जाती है। इसके बाद में आपको दिया है बेड डेप्ट्स, तो बेड डेप्ट्स पे दो दो एडजस्टमेंट है। हम बेड डेप्ट्स का जो फॉर्मेट है वो तैयार कर लेते हैं भाई। टू आरबीडीडी हम लोग लिखते हैं, reserve for bad debts and doubtful debts कर कर टू आरबीडीडी का फॉर्मेट है, जिसमें हम यहाँ पर पहले तो जो है बेड डेप्ट्स लिखा जाता है, ओल्ड बेड डेप्ट्स आता है। Old bad debts, old bad debts हमें कहाँ से मिलता है, तो ओल्ड बेड डेप्ट्स जो है वो आपका ट्रायल बैलेंस में दिया होता है। तो यहाँ पे ट्रायल बैलेंस में ये जो बेड डेप्ट्स दिया है ये ओल्ड बेड डेप्ट्स है, nine hundred rupees, inner column में लिख लो। इसमें ऐड किया जाता है न्यू बेड डेप्ट्स, जिसे हम फर्दर बेड डेप्ट्स भी बोलते हैं। न्यू बेड डेप्ट्स या फर्दर बेड डेप्ट्स भी आप इसे बोल सकते हो। न्यू बेड डेप्ट्स आपको इसका एडजस्टमेंट आएगा, उसमें से फिर हम माइनस करते हैं, फिर उसमें हम लोगों को क्या करना होता है, यहाँ पर पहले ऐड कर देंगे नया बेड, नया जो आरडीडी होता है, न्यू आरडीडी आपको ऐड करना होता है। ये इसका फॉर्मेट है, जस्ट एक जनरल फॉर्मेट मैं आप लोगों को बता रही हूँ। न्यू आरडीडी ऐड करना होता है, फिर उसमें से हम माइनस करते हैं ओल्ड आरडीडी। फिलहाल यहाँ पर हमारे पास इस क्वेश्चन में ओल्ड आरडीडी नहीं है, ये ओल्ड आरडीडी हमारे पास क्वेश्चन में है ही नहीं, बट ये फॉर्मेट इस तरीके से होता है। तो अगर आपका ओल्ड आरडीडी लेस है, बाकी के सारे अमाउंट मोर है, लेस है, तो फिर यहीं पे आपका बैलेंस जो है आउटर कॉलम में आ जाता है। तो आगे एडजस्टमेंट्स को लिखेंगे तब। देन डिस्काउंट जो है 1200 का, वो आपको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में टू डिस्काउंट, डेबिट साइड में अमाउंट दिया है, क्लियरली मेंशन है, अमाउंट दिया है 1200 लिख लेंगे। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट जो दिया है वो फर्नीचर दिया है, तो फर्नीचर एसेट्स में आएगा। फर्नीचर को हम एसेट्स में लिखेंगे 16,000। तो यहाँ पर स्पेस है हमारे पास प्लांट एंड मशीनरी के बाद यहाँ पर हम फर्नीचर लिख लेंगे, क्योंकि इसकी एडजस्टमेंट के लिए भी स्पेस है हमारे पास। फर्नीचर सिक्सटीन थाउजेंड का, इन सब पे डेप्रिसिएशन, फिक्स्ड एसेट्स पे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट होने वाला है, वन लाइन इसके लिए लीव की हुई है। देन उसके बाद नेक्स्ट जो दिया है वो एडवर्टीजमेंट है। क्या है एडवर्टीजमेंट? थ्री थाउजेंड का। एडवर्टीजमेंट पे भी एडजस्टमेंट है, तो इसको भी प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में आता है और इसको इनर कॉलम में लिखेंगे टू एडवर्टीजमेंट। देखिए इससे क्विक है ना, मैं आपको सम सॉल्व कर कर नहीं दे सकती, राइट। मैं कर दूंगी लेकिन आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगी तो उसका कुछ बेनिफिट नहीं होगा, फायदा नहीं होगा। आप लोगों को इतना समय नहीं लगने वाला है, मैं बता रही हूँ, मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप लोगों से डिस्कस कर रही हूँ, इसलिए इतना टाइम जा रहा है। देन कैरिएज आउटवर्ड 600 का, तो आउटवर्ड जब भी वर्ड आता है, पहले भी स्पेसिफाई किया था, आपको कहाँ लिखना है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, तो टू कैरिएज आउटवर्ड।
अमाउंट है 600। कंप्यूटर्स 1,20,000 दिया हुआ है तो कंप्यूटर्स लिख लेते हैं। अभी यहाँ पे ऊपर ज़्यादा लाइन लीव नहीं किए थे तो यहाँ पे कंप्यूटर्स डेटर्स के नीचे ही ठीक है, इट्स ओके। मैं और मतलब आप जब अपने अमाउंट्स को ऑर्डर में उठाओगे और इतना अभी आप एक्सपर्ट नहीं हुए, एक प्रैक्टिस के बाद आप लोगों को पता लगेगा कि भाई फिक्स एसेट्स को सबसे पहले लिखा जाता है, फिर हम करंट एसेट्स को लिखते हैं। तो यहाँ पर 1,20,000 हमने लिख दिया। वन लाइन लीव करना है क्योंकि इस पे भी डेप्रिसिएशन का कैलकुलेशन आने वाला है। देन बिल्स रिसीवेबल एसेट्स है क्योंकि ये हमारा कौन होता है, बायर होता है। तो बायर को जब उधार में बेचा जाता है माल बिजनेस में, तो फिर उसको जब एक डॉक्यूमेंट होता है लाइक अ चेक, उसको साइन कर कर बायर हमें देता है रिटर्न के भी 16,000 में फ्यूचर में दूंगा, तो उसे बिल्स रिसीवेबल बोलते हैं। तो बिल्स रिसीवेबल को हम एसेट्स में रिकॉर्ड करते हैं। जैसे डेटर्स को कैसे एसेट्स में रिकॉर्ड करते हैं, तो डेटर के नाम, ये डेटर्स मतलब बहुत सारे लोग हैं जिनका, जिन जो हमें फ्यूचर में पैसा देगा, ये डेटर्स भी बायर्स होते हैं। एंड जो बिल्स रिसीवेबल साइन कर कर डॉक्यूमेंट देता है वो हमें बायर ही साइन कर कर देता है। तो बिल्स रिसीवेबल एसेट्स के अंडर में आएगा। 16,000, इस पे कोई एडजस्टमेंट नहीं है तो इसको डायरेक्ट आउटर कॉलम में हम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद में cash in hand and cash at bank, ये एसेट्स के अंडर में आएगा। कैश इन हैंड 1100 दिया है एंड कैश एट बैंक 2000 दिया है, ठीक है, फाइन, 2000 दिया है। ये लिखने के बाद में अब आएंगे क्रेडिट साइड में। तो क्रेडिट साइड में कैपिटल दिया है 2 लाख, तो सबसे पहले यहाँ पर कैपिटल्स के यहाँ पे हमने पहले ही हेडिंग दी दी थी भाई कैपिटल्स, तो यहाँ पे हम 2 लाख लिख लेंगे। एंड 2 लाख में से 5000 ड्राइंग्स माइनस हुआ तो 1,95,000। उसके बाद जो भी कैपिटल में एडजस्टमेंट होगा प्रॉफिट या लॉस का वो लेना है हमें, तो ये इनर में ही रहने देना है। उसके बाद में सेल्स जो दिया है 1,64,000 का, तो बाय सेल्स कर कर क्रेडिट साइड में, क्रेडिट साइड में और ट्रेडिंग अकाउंट के बाय सेल्स कर कर लिखेंगे। इसमें कोई रिटर्न वगैरह तो है नहीं, तो डायरेक्ट इस पर कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो 1,64,000 जो सेल्स है वो आउटर में हम दिखा देंगे। नेक्स्ट हमें जी दिया है यहाँ पर रिटर्न आउटवर्ड, रिटर्न आउटवर्ड 2400 का। तो आउटवर्ड कभी भी परचेस से जब भी रिटर्न होता है और आउटवर्ड मतलब हमने जो परचेस किया था वो वापस बाहर भेज दिया, आउट कर दिया, उस स्टॉक को आउट कर दिया, हमें पसंद नहीं आया तो आउटवर्ड। तो यहाँ पर रिटर्न आउटवर्ड ऑलवेज परचेसेस से माइनस होता है।
और इनवर्ड जो होता है वो सेल्स से माइनस होता है। रिटर्न आउटवर्ड 2400 का हमें माइनस करना है परचेसेस में से, तो यहाँ पे माइनस करेंगे तो 60,000 माइनस 2400 होता है 57,600। फाइन। नेक्स्ट जो है यहाँ पर क्रेडिटर्स, ये लायबिलिटीज के अंडर में आएगा 40,000। यहाँ पे लायबिलिटीज बैलेंस शीट का फॉर्मेट मैंने रेडी रखा है, इस तरीके से आप लोगों को भी फॉर्मेट रेडी रखना है। और फिर फटाफट फटाफट क्विकली अभी दो तीन लाइन छोड़ दो कैपिटल्स के बाद में, फिर यहाँ पे आप क्रेडिटर्स लिख लो। आउटर कॉलम में डायरेक्टली 40,000 जाने दो, उस पर कोई एडजस्टमेंट नहीं है। क्रेडिटर्स पे होता है, क्रेडिटर्स पे भी डिस्काउंट वगैरह का एडजस्टमेंट होता है। देन uh, इस पे बिल्स पेबल डिसऑनर्ड वाला कोई केस हो जाता है तो उस टाइम पे एडजस्टमेंट्स होते हैं इस पे भी। देन बिल्स पेबल आपका डिस्काउंट है, सॉरी डिस्काउंट रिसीव्ड है, तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में 1600। उसके बाद में बिल्स पेबल है 13,600, तो वो हमें बिल्स पेबल पहले अभी चलो यहीं लिख लेते हैं, पहले बिल्स पेबल। भूलना नहीं है कि भाई एक रीड करते वक्त क्विकली लिख रहे हो तो दूसरा अमाउंट भूल गए। डिस्काउंट अभी रिकॉर्ड करना बाकी है, तो by discount profit and loss, ये नीचे का जो सेक्शन हमने डिवाइड करके लिए प्रॉफिट एंड लॉस के लिए है जगह, तो यहाँ पर हम बाय डिस्काउंट कर कर एक लाइन लीव की है, या तो ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस यहाँ पर आएगा कर कर, दोनों में से एक। बाय डिस्काउंट इतने सारे सम्स किए हैं तो अब तो थोड़े तो कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं आप लोगों के। 1600, 6 प्रैक्टिकल सम्स तो मैंने ही करवा दिए हैं, इलस्ट्रेशंस आप लोगों ने ट्राई किए होंगे, सारे ट्रायल बैलेंस के अमाउंट्स हमने ट्रांसफर कर दिए, ठीक है फाइन। अब आ जाते हैं एडजस्टमेंट पे। तो एडजस्टमेंट में सबसे पहला क्लोजिंग स्टॉक, और जैसे क्लोजिंग स्टॉक का मैंने कहा था विच एवर इज लेस, तो इसका आप है ना नोट डाउन कर कर रख सकते हो। Note, closing stock will be recorded at cost price CP, मतलब कॉस्ट प्राइस और market price whichever is less, whichever is less, जो भी कम है। तो आपका यहाँ पर जो है वो कॉस्ट प्राइस जो है वो लेस है देन द मार्केट प्राइस, ठीक है। दैट इज मतलब आपका कॉस्ट प्राइस 40,000 है, that is less than 44,000। ये पॉइंटेड पार्ट कभी भी लेस साइड में होता है, राइट। तो हम जो अमाउंट सिलेक्ट कर रहे हैं रिकॉर्ड करने के लिए वो 40,000 का रिकॉर्ड कर रहे हैं। रिपीट किया है, पर्पसली किया है ताकि कभी भूलो नहीं। क्लोजिंग स्टॉक का एक इफेक्ट तो एसेट्स के अंडर में आएगा, तो एसेट्स में हम रिकॉर्ड कर लेंगे क्लोजिंग स्टॉक, एंड एक आएगा ट्रायल ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में। ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में बाय क्लोजिंग स्टॉक कर कर लिख लेंगे।
कितना? फोर्टी थाउजेंड। जो कम अमाउंट रहता है दोनों में से कोई भी कम रहने दो, वही आपको लेना है। मार्केट प्राइस कम है तो मार्केट प्राइस लो, और अगर कॉस्ट प्राइस कम है तो कॉस्ट प्राइस लो। नेक्स्ट जो है आपको provide depreciation on plant, machinery, furniture, computer, five percent, ten percent, fifteen percent. तो प्लांट एंड मशीनरी पे कितना? फाइव परसेंट, तो इस पे हमें फाइव परसेंट कैलकुलेट करना है। यहाँ पर minus depreciation at the rate of five percent, furniture पे minus depreciation at the rate of इनकी कैलकुलेशन करनी है। आप कैसे भी, आपको बस अमाउंट रिकॉर्ड करने टेन परसेंट है, कंप्यूटर्स पे टेन परसेंट है, फर्नीचर पे कंप्यूटर्स पे कितना है? फिफ्टीन परसेंट है, फर्नीचर पे टेन परसेंट। जो हमें इंस्ट्रक्शंस देंगे उसके अकॉर्डिंगली हम जाएंगे। माइनस डेप्रिसिएशन, भाई फिक्स एसेट्स की वैल्यू डिक्रीज होती है ना वेयर एंड टेयर की वजह से, due to wear and tear fifteen percent. ये अभी हमें कैलकुलेट करना है। तो चलिए यहाँ पर हम वर्किंग नोट में फटाफट क्विकली, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, वर्बली आप लोगों को हैबिट है, अगर आपको वर्किंग नोट पूछा नहीं है तो आप अपना क्विकली कर सकते हो। प्लांट एंड मशीनरी शॉर्ट में लिख रही हूँ, plant and machinery depreciation calculate कर रहे हैं हम लोग। प्लांट एंड मशीनरी पे डेप्रिसिएशन कितना होगा, तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का आपको फाइव परसेंट मतलब फाइव अपॉन हंड्रेड, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका जीरो फाइव सिक्स थर्टी का जीरो फाइव फाइव सा twenty five and three twenty eight, तो ट्वेंटी एट हंड्रेड आपको कैलकुलेट जो है डिप्रिसिएशन लेना है प्लांट एंड मशीनरी का। क्विकली पहले कैलकुलेशन कर लेते हैं फर्नीचर का भी। फर्नीचर पे टेन परसेंट बोला है, काफी आसान है। Sixteen thousand into ten upon hundred, तो कितना आ गया, सिक्सटीन हंड्रेड आ गया, सोलह सौ रुपया। उसके बाद में आपका कंप्यूटर्स पे फिफ्टीन परसेंट है, तो कंप्यूटर्स ये सारा डेप्रिसिएशन हम क्विकली इन शॉर्ट फटाफट, मैंने आपसे कहा आप डायरेक्ट भी ले सकते हो। वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, ठीक है, उस पर फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टीन अपॉन हंड्रेड, दो जीरोस गए, ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका एटीन, वन हंड्रेड एंड एटी एंड ये दो जीरो, तो एटीन थाउजेंड। यहाँ पे आपका जो है सबसे ज्यादा डेप्रिसिएशन कंप्यूटर्स पे आया, टेक्नोलॉजी बाबा टेक्नोलॉजी, ठीक है। अभी इनको ट्वेंटी एट हंड्रेड माइनस करना है हमको प्लांट एंड मशीनरी से, तो यहाँ पर माइनस 2800, 56,000 में से 2800 माइनस करोगे तो 53,200 आ गया। फाइन, आउटर कॉलम में अमाउंट दिखा देंगे। फर्नीचर पे से डेप्रिसिएशन 1600 माइनस करना है, 10% डायरेक्टली यहीं पे भी कर सकते थे। तो मिस आप लोग, आपने हमारा टाइम वेस्ट क्यों किया? अरे भाई बहुत सारे बच्चों को डाउट होते हैं, प्रॉब्लम होती है, भाई क्या किया, कैसे किया, कैसे निकाला, तो इसलिए शो कर कर दिखाया है, ठीक है। 14,400 सबकी सोचनी है। फिर, अ, कंप्यूटर्स का जो है वो 18,000 माइनस करना है, तो 1,20,000 में से 18,000 माइनस करेंगे तो, अ, जो कंप्यूटर की वैल्यू रहेगी वो 1,02,000 की हो गई। अब ये सारे के सारे जो डेप्रिसिएशन है ये लॉस है बिजनेस के लिए। ये क्या है सबके सब, this is loss, non cash loss बोलते हैं इसको। तो ये सारे के सारे हमें रिकॉर्ड करने हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। तो यहाँ पर क्विकली एक हेडिंग दे देंगे टू डेप्रिसिएशन, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे प्लांट एंड मशीनरी और सारे अमाउंट पहले इनर कॉलम में लिख देंगे। प्लांट एंड मशीनरी का हमने कैलकुलेट किया था 2800, अ, फिर आपका है फर्नीचर, फर्नीचर पे हमने कैलकुलेट किया था 1600 एंड कंप्यूटर्स, इन सब का टोटल फिर आउटर कॉलम में दिखा देंगे। तो उससे क्या होगा कि आपको कैलकुलेशन भी इजी होता है, 18,000। फाइन, तो ये सब का आप टोटल करोगे तो 22,400 होगा। चेक कर सकते हो आप, 18 एंड 2 कितना हुआ, 20, 21, 21, और यहाँ से आपका 8 एंड 6 कितना होता है 14, तो यहाँ पे 14 का 4 22 हो गया, एक कैरी ओवर करके दे दिया तो 22,400 आ गया। डेप्रिसिएशन का एडजस्टमेंट हो गया। आ जाओ फटाफट। Salaries are paid for 10 months only, 10 महीने का ही है सैलरी, मतलब यहाँ पे ये जो 20,000 दिखाई दे रहा है वो खाली 10 महीने का है। तो आपको क्या करना है, आपको छोटा सा एक कैलकुलेशन आउटस्टैंडिंग सैलरी को लेकर हम कर रहे हैं। आउटस्टैंडिंग सैलरी कैसे निकालोगे, आउटस्टैंडिंग सैलरी निकालना है आपको, ठीक है। तो आप क्या करोगे, ये जो आपका जो टोटल 10 मंथ्स का सैलरी कितना दिया, 10 मंथ्स, इसका एक छोटा शॉर्ट कैलकुलेशन भी बताऊंगी। 10 मंथ सैलरी डिवाइडेड बाय कितना, number of months, number of months, यहाँ पे 10 मंथ्स का सैलरी है ना, तो 10 मंथ्स के सैलरी को नंबर ऑफ मंथ्स से टोटल नंबर ऑफ मंथ्स जो है, पहले जो मंथ्स है जो रिसीव्ड, अ, पेमेंट कर दिया सैलरी का, उससे डिवाइड करना है, तो हमें 1 मंथ का सैलरी मिलेगा। 1 month salary to get 1 month, 2 महीने का outstanding, outstanding salary for 2 months, for 2 months. 12 महीने की, अ, बुक्स ऑफ अकाउंट्स तो तैयार होती है फाइनल अकाउंट, तो 2 महीने का बकाया है, पे नहीं हुआ, तो 1 मंथ का निकालने के लिए हम 10 month salary divided by number of जो 10 नंबर ऑफ मंथ्स से डिवाइड करेंगे तो 20,000 मिस ये तो आता था, आसान था, सभी आसान होता है। ये टू मंथ्स का सैलरी टू थाउजेंड हुआ पर मंथ, पर मंथ का सैलरी टू थाउजेंड हुआ, तो टू मंथ्स के लिए कितना होगा, टू थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय टू, तो दैट इज फोर थाउजेंड का जो है वो आउटस्टैंडिंग है। तो ये फोर थाउजेंड का जो आउटस्टैंडिंग है वो आपको ऐड करना है सैलरीज में। मुझे कोई वीडियो लेंदी करने का कोई शौक नहीं है भाई, मैं बताती हूँ डिटेल में इसीलिए ताकि बच्चों को कहीं से भी कैसे भी कंफ्यूजन ना रहे। रिपीट कर पाना मुश्किल होता है ना। आउटस्टैंडिंग जो सैलरी है वो टू थाउजेंड इसमें मतलब क्या फोर थाउजेंड, सॉरी फोर थाउजेंड यहाँ पर आपको ऐड करनी है। जहाँ तक हो भाई ओवर राइटिंग अवॉइड करना है। मिस आप वाइटनर यूज कर लोगे, हम क्या करेंगे, हमारी एरर होगी तो मिस बोलते बोलते करी है, मेक श्योर कि आपकी एरर नहीं हो, ठीक है। तो यहाँ पर आउटर में ट्वेंटी फोर थाउजेंड आ गया और ये जो फोर थाउजेंड का आउटस्टैंडिंग है इसका सेकेंड इफेक्ट कहाँ आएगा, तो इसका सेकेंड इफेक्ट हमको लायबिलिटीज के अंडर में आउटस्टैंडिंग सैलरी कर कर दिखाना है। आउटस्टैंडिंग सैलरी कितना आएगा, ट्वेंटी फोर हंड्रेड, फोर थाउजेंड। फिर क्या होता है वही कि बोलते बोलते एरर आप लोग करोगे साइलेंटली, नजर कोई ना कोई अमाउंट पे चली जाती है टेक्स्ट बुक में, आपकी नहीं जानी चाहिए भाई। मुझे कोई मार्क्स नहीं दे रहा, आप लोग दे रहे हो, नो डाउट रेटिंग, लेकिन ये अभी अंडरस्टूड बात है कि भाई जब बोल बोल के कर रही हूँ तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं फिर गड़बड़ हो जाती है। फोर थाउजेंड, और अब ऐसे भी लगने लगे कि भाई वीडियो अभी आप लोगों को लेंदी लग सकता है, भाई मिस ने बहुत टाइम ले लिया। होता है ऐसे बच्चे कमेंट्स लिखते हैं मुझे, बहुत बच्चे लिखते हैं कि मिस वीडियो शॉर्ट करो, लेकिन कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं तो फिर फायदा क्या है। नाउ नेक्स्ट जो एडजस्टमेंट है वो है फर्दर बैड डेब्ट्स, मतलब नया बैड डेब्ट्स पहले तो फोर हंड्रेड माइनस करो डेटर्स में से। तो चलिए यहाँ पर हमारे पास डेटर्स है, डेटर्स में से हम माइनस करेंगे फर्दर बैड डेब्ट्स। फर्दर ये बैड डेब्ट्स भाई कि नया बैड डेब्ट्स अराइज होने के चांसेस है, भाई बैड डेब्ट्स अराइज हो गया फोर हंड्रेड माइनस किया तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सेवेंटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। कितना आ जाएगा, सेवेंटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे फिर हम लोगों को क्या करना है, आरडीडी भी कैलकुलेट करना। तो ये पहले फर्दर बैड डेब्ट्स फोर हंड्रेड यहाँ पे फॉर्मेट हमने रेडी रखा है। फर्दर बैड डेब्ट्स को हम न्यू बैड डेब्ट्स भी बोलते हैं, न्यू बैड डेब्ट्स करके भी आता है। आ, तो जो अमाउंट है वो हमें यहाँ पे नोट डाउन कर लेना है कि भाई फोर हंड्रेड का अमाउंट यहाँ पर न्यू बैड डेब्ट्स कर कर रिकॉर्ड होगा। एक बार शुरुआत हो गई ना तो फिर बस फोर हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट, अ, हमें क्या करना है, यहाँ से आपने फर्दर बैड डेब्ट्स माइनस किया। अभी 79,600 में से आरडीडी आपको 10% बोला, आरडीडी 10% बोला, तो परसेंट कैलकुलेट करना मैंने सिखाया अभी आपको, माइनस 10% आरडीडी, तो इसका 10% हम डायरेक्टली, अभी ये डायरेक्टली बता देती हूँ, एक तो डायरेक्टली बता देती हूँ, आप 79,600 को मल्टीप्लाई बाय 10 अपॉन 100 करोगे, ठीक है, तो आपका जो अमाउंट आएगा वो 7960 का। आप समझ लो यहाँ से एक जीरो हटाया, एक से यहाँ से एक जीरो हटाया, तो 7960 जो है वो आपका क्या आ जाएगा, रिजर्व फॉर डाउटफुल डेप्ट 7960। एंड 79,000 में से आप 7960 जब माइनस करोगे तो 0 4, ठीक है, अ, फिर आपका यहाँ पर अमाउंट जो आएगा 15 माइनस 9 तो क्या होगा 6 एंड फिर 1 एंड 7, 71,640 आपको आउटर कॉलम में अमाउंट आएगा। अब ये जो अमाउंट है ये कहाँ पे लेना है, न्यू आरडीडी का, ये नया आरडीडी है, न्यू एनआरडीडी मतलब न्यू आरडीडी 7960। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे जो, अ, आर टू आरबीडीडी का फॉर्मेट बनाया है, तो यहाँ पे 7960 हम ले लेंगे depreciation, uh, sorry reserve for doubtful debts. Old RDD हमारे पास नहीं है तो इन सब का टोटल कर लेंगे हम, इन सबको सम अप करोगे, ओल्ड आरडीडी है ही नहीं, इन सबको सम अप करोगे तो 9260 आएगा, करके देख लेना भले, 0 फिर 6 फिर 9 9 18 18 है 4 22 का 2 कैरी ओवर 2, तो 9260 आ गया, ठीक है। इजी इजी है, टफ नहीं है, आप सब स्मार्ट हो। अभी advertisement is paid for 2 years, 2 साल के लिए एडवर्टीजमेंट पे हुआ है, मतलब प्रीपेड यहाँ पर, तो यहाँ पे आप माइनस करो, minus prepaid, prepaid advertisement ADVTG लिखते हैं इसके लिए हम लोग, प्रीपेड एडवर्टीजमेंट। तो 3000 का यहाँ पे इस छोटा सा वर्किंग नोट आप लोगों को एडवर्टीजमेंट का, जस्ट स्टार मार्किंग के साथ भाई, प्रीपेड एडवर्टीजमेंट कैसे कैलकुलेट करोगे, तो प्रीपेड एडवर्टीजमेंट हमें तो एक ही साल का चाहिए होता है ना, एडवर्टीजी लिख देती हूँ। तो यहाँ पर, अ, जो 2 साल का पेमेंट हुआ मतलब 3000 को डिवाइड बाय 2 इयर्स करेंगे, 2 इयर्स डिवाइड बाय करेंगे तो 1 ईयर का 1 ईयर आउटस्टैंडिंग हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 1500। ये जो आउटस्टैंडिंग अमाउंट हमारा है वो कितना होगा 1500 रुपया, 1500। आप 3000 को डिवाइड बाय 2 करोगे तो 1500 रुपया प्रीपेड हुआ। तो प्रीपेड जब भी होता है उसको माइनस करते हैं, प्रीपेड एक्सपेंसेस होते हैं उसको माइनस करते हैं पर्टिकुलर एक्सपेंसेस के हेडिंग में से, और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस होते हैं तो हम क्या करते हैं पर्टिकुलर हेडिंग में हम लोग ऐड करते हैं। तो यहाँ पर हम एडवर्टीजमेंट में से, अ, माइनस कर देंगे 1500 तो आउटर कॉलम में जो अमाउंट है वो कितना आ जाएगा, 1500। तो मतलब एक्चुअल जो एक्सपेंडिचर हुआ ड्यूरिंग द ईयर एडवर्टीजमेंट को लेकर वो 1500 का हुआ। और ये जो प्रीपेड एडवर्टीजमेंट है इसका सेकेंड इफेक्ट जो है वो हमें एसेट्स के अंडर में दिखाना है और यहाँ हम लिख देंगे प्रीपेड एडवर्टीजमेंट। हो गया हमारा सम। अभी तो कंप्लीट नहीं हुआ, टोटलिंग करनी बाकी है। एडजस्टमेंट्स वगैरह आपको एक बार नजर घुमा लेने भी, एडजस्टमेंट वगैरह सारे आपने ध्यान से दे दिए क्या? अभी यहाँ पर मैंने तो सब ध्यान से केयरफुली एंटर कर दिया है, आपको भी एग्जाम में जरूर ध्यान देना कि भाई आपने सारे कंप्लीट किए क्या एडवर्टीजमेंट, अ, मतलब जितने भी एडजस्टमेंट्स दिए हुए हैं। अभी क्विकली क्या करना है, क्लोज करना है, बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज करना है। सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट को सबसे पहले क्लोज किया जाता है। First step close the trading account. और इसका आपको टोटल दिखना है कि आपको क्रेडिट साइड का टोटल ज्यादा है या डेबिट साइड का। अभी यहाँ पे वेजेस एंड रॉयल्टीज पे कोई भी एडजस्टमेंट नहीं था, ये आउटर कॉलम के बजाय इनर कॉलम में मैंने लिख दिया। तो ये थोड़ा सा जब आप भी लिखते हो तो ध्यान देना है भाई, कोई अमाउंट इनर कॉलम में बिना एडजस्ट किया हुआ तो नहीं रह गया, इस पे एडजस्टमेंट था भी नहीं, तो इसको इसलिए आउटर कॉलम में पहुंचा दिया मैंने। तो आप सोचो कि दो दो जगह अमाउंट क्यों नहीं लिखा, इट्स ओके, अगर आपने यहाँ पे लिख दिया तो फिर उसको जस्ट आउटर में ऐसे बस आउटर में दिखा दो, क्योंकि हम टोटल जो लेंगे वो आउटर कॉलम की ही टोटल लेने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग अमाउंट को देखकर पता कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप है ना पेंसिल से भी चेक कर सकते हो कि भाई ये जो इस साइड का अमाउंट आपको दिखाई दे रहा है क्रेडिट साइड one lakh sixty four thousand plus forty thousand करेंगे तो टू लैख फोर थाउजेंड होता है। यहाँ का फिर हम अमाउंट जरा पेंसिल से कर लेते हैं, zero zero six plus six कितना होता है twelve, carry over one, one plus seven eight, eight plus five thirteen, thirteen plus four fourteen हो गया, thirteen plus sorry eighteen, thirteen plus one fourteen हो गया, फोर कैरी ओवर हमें वन कर, अ, वन कर देना है, one plus three four, four plus five nine, तो नाइन्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है, 94,200 है। तो अभी आप क्या करोगे, या तो पेंसिल से यहीं पे साइड में आपको पता है कि आपका जो क्रेडिट बैलेंस, क्रेडिट साइड का जो बैलेंस है वो टू लैख फोर थाउजेंड आ रहा है, क्या आ रहा है टू लैख फोर थाउजेंड आ रहा है, और यहाँ पे 94,000 ही है, तो ऑब्वियसली ग्रॉस प्रॉफिट हो रहा है। तो कोई बात नहीं, यहाँ साइड में, अ, टू लैख फोर थाउजेंड में से माइनस कर दो 94,200, तो कितना टोटल जो है प्रॉफिट आता है वो आप लोगों को चेक करना है। तो जीरो जीरो और यहाँ पे 800, यहाँ पे अभी थर्टीन माइनस फोर करोगे तो नाइन आएगा, एंड, uh, नाइन, नाइनटीन यहाँ पे आपका अभी क्या आ गया नाइन आ गया, नाइन माइनस नाइन, uh, यहाँ पर आएगा तो जीरो आएगा, एंड फिर ये जो है ये वन हो गया तो वन, मतलब नाइनटीन माइनस नाइन किया तो टेन बचता है आपका, तो one lakh nine thousand, one lakh nine thousand eight hundred जो है वो ग्रॉस प्रॉफिट है। तो आप यहाँ पर वन लैख, इसे क्रेडिट बैलेंस बोलते हैं। What is this? This is credit balance, मतलब क्रेडिट साइड इज मोर, आपका क्रेडिट साइड का टोटल मोर है और डेबिट साइड का टोटल जो है वो लेस है। तो जब भी भी क्रेडिट बैलेंस होता है तो ग्रॉस प्रॉफिट होगा ट्रेडिंग अकाउंट में। तो इसे लिखते हैं to gross profit carried down, to gross profit carried down. आपका बैलेंस जो आया, मैं यहाँ पे जस्ट आपको कॉन्सेप्ट समझाने के लिए क्रेडिट बैलेंस है, क्या है ये, आपको ये पेंसिल वाले पार्ट्स लिखने नहीं भाई, यहाँ पे लिखना नहीं है पेंसिल का जो मैंने लिखा है, जस्ट बताने के लिए क्रेडिट बैलेंस आया तो हमारा ऑलवेज ग्रॉस प्रॉफिट होता है, ठीक है। इसके बाद में आपको क्या करना है, ये जो ग्रॉस प्रॉफिट कैरी डाउन है इसको ब्रॉट डाउन करना है, मतलब आप इसको क्रॉस साइड में लेकर आओगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के साइड में, मतलब इसको ये डेबिट, डेबिट में हमने to gross profit carry down लिखा था, क्रेडिट साइड में हम by gross profit brought down लिखेंगे, by gross profit brought down. तो यहाँ पर हम अमाउंट लिख देंगे one lakh nine thousand eight hundred, ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट हुआ। अब इनका टोटल ले लेना है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का टोटल लेंगे तो one lakh nine thousand eight hundred plus आप वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोगे तो आपका one lakh eleven thousand four hundred आ रहा है। तो इसके ये तो दो ही अमाउंट थे, तो आपने टोटल फटाक से कर लिया। अब आप क्या करो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का पहले ना टोटल करके देखो, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड का eight hundred and twenty four thousand, then आपका two thousand four hundred, two thousand four hundred, then nine two six zero and a, आपका वन थाउजेंड टू हंड्रेड, फिर one thousand five hundred and six hundred, फिर इन सब का टोटल आप करके देखो कि आपको टोटल कितना आता है, ठीक है। जो भी टोटल आता है उसे आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन में क्या होगा कि आपका क्रेडिट बैलेंस जो है वो क्रेडिट बैलेंस ही होगा नेट, यहाँ पर भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में भी क्रेडिट साइड जो है वो मोर है, टोटल करेंगे तो क्रेडिट साइड मोर है, तो क्रेडिट साइड मोर होना मतलब प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का क्रेडिट साइड ज्यादा होना मतलब आपको नेट प्रॉफिट जो है वो रिसीव होगा। तो यहाँ पर हम लिखते हैं to net profit, to net profit, और ये नेट प्रॉफिट कहाँ पर जाता है तो transferred, T R F D लिख रही हूं मैं ट्रांसफर्ड के लिए, transfer to capital account, capital account में हम इसे ऐड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका बैलेंसिंग फिगर आएगा, यहाँ जो आपका बैलेंसिंग फिगर आने वाला है वो forty nine thousand two hundred and forty का आएगा। तो अभी इसके टोटल मैं पूरी आपको करके नहीं दिखा रही हूँ, आप करके चेक कीजिएगा, forty nine thousand two hundred and forty, ठीक है। ये बैलेंसिंग फिगर आएगा, कब आएगा, क्योंकि आपका one lakh eleven thousand four hundred आपका क्रेडिट साइड का बैलेंस है, credit side balance is more, credit side balance purpose लिख ली हूँ पेंसिल से, balance is more means net profit arise हुआ। अगर डेबिट साइड का ज्यादा होता तो नेट लॉस अराइज होता, तो नेट प्रॉफिट अराइज हुआ ये forty nine thousand two hundred and forty का। तो इसे आपको ऐड कर देना है कैपिटल्स में, तो यहाँ पर कैपिटल्स में आएंगे ऐड नेट प्रॉफिट, क्या लिखेंगे, ऐड नेट प्रॉफिट ऐड कर रहे हैं हम लोग। तो one lakh ninety five thousand जो है उसमें आप जब नेट प्रॉफिट ऐड करोगे आपका forty nine thousand two hundred and forty का, आपका जो टोटल है आउटर कॉलम में वो जीरो फोर टू एंड यहाँ पर four four two, two lakh forty four thousand two hundred and forty आएगा, two lakh forty four thousand two hundred and forty. इसको अब आप अपनी बैलेंस शीट देख लोगे कि सारे बैलेंसेस आपने आउटर कॉलम में ले लिए ना भाई, सब एडजस्ट करने के बाद में, और आपको टोटल करना है आपकी लायबिलिटीज का एंड एसेट्स का, और दोनों का टोटल जो है वो सेम आना चाहिए। जब आप सम अप करके देखोगे तो दोनों के टोटल सेम आना चाहिए। अगर दो, दोनों के टोटल सेम आए मतलब आपने ना सम एकदम अच्छे से किया है, आपका कोई भी एरर नहीं है सम में, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों का आपको टोटल कर कर देखना है। टोटल आपका जो बैलेंस शीट का टोटल आएगा वो फिर आपको सेम अमाउंट सेम आपको दिखाई देना चाहिए कि भी आपने जो टोटल किया है वो सेम आपका टोटल आया है क्या नहीं आया। अगर सेम नहीं आया मतलब आपने कुछ ना कुछ एरर कर दी है। अगर सेम नहीं आया तो आपको ध्यान में रखना है भाई आपकी गलती हो चुकी है, तो वो गलती आपको सुधारनी है। वो, वो आप बोलेंगे मैं हमें कैसे पता चलेगा, तो टोटल मार के देखोगे, आप टोटल कर कर देखोगे तो आपको डिफरेंसेस दिखाई देंगे। डिफरेंसेस दिखाई देंगे तो आपको चेक करना है कि कहाँ पे क्या एरर हुआ है, कहाँ पर क्या एरर हुआ। तो इसका जब आप टोटल करोगे तो आपको टोटल three lakh one thousand eight hundred and forty मिलेगा। एसेट साइड में भी आप लिखोगे three lakh one thousand eight hundred and forty, तो इससे आपकी बैलेंस शीट टैली हो जाएगी। तो आई होप आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया। आपको चाहिए इसकी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आपको सम प्रैक्टिस करना है। Practice makes man perfect, practice करने पे ही आने वाला है सम। चाहिए तो वीडियो को फिर से आप फॉर्मेट बनाने के बाद में one by one step by step आप वैसे भी कर सकते हो। तो इसके आपको प्रैक्टिस से ही आएगा, ऐसे तो डिफिकल्ट लगते हैं क्वेश्चंस भी, कैसे करें कैसे होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सम के प्रैक्टिस कीजिए, वर्किंग नोट के भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Thank you very much for watching the video. ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। God bless you all dear students.